Vaishno Devi यात्रा के नाम पर बड़े फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। दरअसल bihar से Vaishno Devi यात्रा के नाम पर कई लोगों से ठगी की गई है। फर्जी वेबसाइट बनाकर लोगों से पैसे लिए गए और Vaishno Devi जाने घूमने के लिए हेलीकॉप्टर का टिकट दिया गया। जब पूरे मामले का खुलासा हुआ तो जम्मू कश्मीर पुलिस की नींद उड़ गई। पूरा मामला साइबर क्राइम से जुड़ा है। जो टिकट दिए गए थे वह टिकट फर्जी थी और जब यात्री जम्मू कश्मीर पहुंचे तो पता चला कि जिस एयरलाइंस के हेलीकॉप्टर में उनका रिजर्वेशन है वह बिल्कुल फर्जी है। उसके बाद जम्मू कश्मीर पुलिस ने आर्थिक अपराध इकाई से संपर्क स्थापित किया और दोनों के ज्वाइंट ऑपरेशन में तीन बड़े साइबर अपराधी को खगड़िया से गिरफ्तार किया गया। फिलहाल जम्मू कश्मीर पुलिस और आर्थिक अपराध इकाई की कई कई स्थानों पर छापेमारी चल रही है। किस तरफ से यह फर्जी धंधे को अंजाम देते थे, उस उनके पास आने से क्या क्या बरामद हुआ है, रिपोर्ट देखिए।
प्रतिभा की कोई कमी नहीं है, लेकिन ये प्रतिभा गलत कामों के लिए भी यूज किया जाता है। एक ऐसा मामला सामने आया है जो काफ़ी चौंकाने वाला है और हैरान करने वाला है। bihar से Vaishno Devi जाने वाले यात्रियों से साइबर ठगी का एक बड़ा मामला सामने आया है। इस पूरे मामले के बारे में हम आपको बताएंगे। आर्थिक अपराध इकाई की टीम को जम्मू कश्मीर के पुलिस से ये सूचना मिली थी कि bihar से जाने वाले Vaishno Devi यात्रा करने वाले लोग जो हेलीकॉप्टर से जाते हैं, उनके साथ ऑनलाइन साइबर के अपराधियों ने जाली टिकट दिया है उनको और उनसे लाखों रुपए ठगे हैं। कई यात्री हैं जिन्हें जाना था, उनको जो टिकट दिए गए वो जाली दिए गए, उनसे पैसे लिए गए लाखों रुपए। उसके बाद तत्काल पूरे मामले में एक टीम का गठन किया गया, जो जम्मू कश्मीर और आर्थिक अपराध इकाई की टीम की विशेष टीम का गठन किया गया और टीम ने पूरे मामले में एक आईपी एड्रेस के आधार पर कार्रवाई करते हुए खगड़िया से तीन बड़े साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया है। ये सभी बड़े अपराधी हैं और इनके पास कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ साथ कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण मिले हैं, उसकी जांच की जा रही है। जो लोग ऑनलाइन तरीके से लोगों को एक वेबसाइट बना करके लोगों से Vaishno Devi जाने के नाम पर उनसे रिजर्वेशन कराते थे, उनका टिकट रिजर्वेशन कराते थे हेलीकॉप्टर का, और जो टिकट उन्हें दिया जाता था वो टिकट फर्जी होता था। जब वो जाते थे तो पता चलता था कि उनकी सीट उसे उस हेलीकॉप्टर में नहीं है और वो फर्जी टिकट है। उसके बाद तीनों से पूछताछ की जा रही है। तीनों ने एक बड़े गिरोह के बारे में खुलासा किया है और फिलहाल कह सकते हैं कि bihar से एक बड़ा गिरोह Vaishno Devi के नाम पर ठगी का धंधा चला रहा है। उन सब की गिरफ्तारी के लिए आर्थिक अपराध इकाई जम्मू कश्मीर पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है। मुर्गबालम, kashish news, पटना।